आमचे स्वानन्द निउस चाइनल ले सब्सक्राइब करा आप बेल आइकों दाबा आनि पाहा स्वानन्द निउस चे वीडियो सरवा तदी आपले मोबाइल वर मशकार में वैश्नवी कामरीन स्वानन निउस में आप सभी का स्वागत हैं चर्चत होगी विकास कुपता के रियलिटी शो एज अफ स्पेस में हाली में शामिर होने वाले पॉपिलर यूटूबर, ब्लॉगर और ट्रेवलर दानिश जिहान की एक रोड एक्सिडेंट में मौत हो गई है 21 साल की उम्र में दानिश ने सोशल मीडिया और टीवी पर अपनी अलगली पैचान बने एक्सिडेंट से महच कुछ घंटे पहले ही दानिश ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया था जिसे देखकर आप इस बात का अंदजा लगा सकते हैं कि उन्हें अपनी जिन्दगी से कितना प्यार था इस वीडियो को दानिश ने 23 घंटे पहले पोस्ट किया था जिसे अब तक 18 लाग से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं इस वीडियो में दानिश टिक टोक एप के वीडियो में नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर दानिश के फैन्स और इंडस्ट्री के लोग उन्हें श्रद्धनजली अर्पित कर रहे हैं बिग बोस 11 के एक्स कंटेस्टंट विकास गुपता ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर दानिश के वीडियो सर्वा तदी आपले मोबाइल वर मशकार में वैशनवी कामरीन स्वानन न्यूज में आप सभी का स्वागत है चर्चत होगी विकास कुपता के रियलिटी शो एज अफ स्पेस में हाली में शामिर होने वाले पॉप्यूलर यूटूबर, ब्लॉगर और ट्रेवलर दानिश जिहान की एक रोड एक्सिटेंट में मोथ हो गई है 21 साल की उम्र में दानिश ने सोशल मीडिया और टीवी पर अपनी अलगी पैचान बने एक्सिटेंट से महच कुस घंटे पहले ही दानिश ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया था जिसे देखकर आप इस बात का अंदजा लगा सकते हैं कि उन्हें अपनी जिन्दगी से कितना प्यार था इस वीडियो को दानिश ने 23 घंटे पहले पोस्ट किया था जिसे अब तक 18 लाग से भी ज्यादा लोग देख चुके हैं इस वीडियो में दानिश टिक टॉक एप के वीडियो में नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर दानिश के फैंस और इंडस्ट्री के लोग उन्हें श्रद्धन जली अर्पित कर रहे हैं बिग बोस 11 के एक्स कंटेस्टंट विकास गुपता ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर दानिश के लिए एक इमोशनल पोस्ट शेर करते हुए लिखा दानिश तो हमेशा जहन में रहेगा जली जानकारी के अनुसार यह हाथसा तब हुआ जब दानिश सुभ एक चादी से लोट रहे थे तभी उनकी कार